Class tenth computer chapter second है संचार माध्यम मीन्स कम्युनिकेशन मीडिया और ये पार्ट वन है। इससे पहले मैं एक चैप्टर पढ़ा चुका हूँ, डाटा संचरण। ये चैप्टर सेकंड है, संचार माध्यम कम्युनिकेशन मीडिया। ये पार्ट वन है, अब पेज नंबर वन है। अब देखिए इसमें चैप्टर का नाम है संचार माध्यम। तो देखिए पहला चैप्टर हम लोग पढ़े थे डाटा संचरण। तो डाटा संचरण का मतलब आपको मैंने वहाँ समझाया था, जब किसी डाटा को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पर भेजा जाता है तो उसे डाटा संचरण कहा जाता है। लेकिन इस चैप्टर में है संचार माध्यम। तो देखिए संचार माध्यम मीन्स क्या होता है, जब कोई डाटा एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है तो वो डाटा किस के द्वारा भेजा जाता है। इस चैप्टर में पूरा पढ़ना है कि केबल से भेजा जाता है कि तरंगों के माध्यम से भेजा जाता है। इस चैप्टर में पूरा यही डिस्कशन है। तो सबसे पहली हेडिंग है संचार माध्यम। प्रेषक द्वारा, प्रेषक मीन्स जो भेजता है, सेंडर, प्रेषक द्वारा भेजे गए संदेश। जब कोई भी सेंडर कोई भी चीज भेजेगा तो मैसेज होगा। प्रेषक द्वारा भेजे गए संदेश संचार माध्यम की सहायता से। अगर कहीं भी आपको एक वर्ड मिले संचार माध्यम, तुरंत समझ जाना यहाँ पर किसी केबल या तरंग की बात हो रही है। संचार माध्यम की सहायता से ग्राही तक पहुँचते हैं। ग्राही मीन्स होता है रिसीवर, तो ग्राही तक भेजते हैं। आपको पता है कि जब हम आप कोई भी मैसेज एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हैं तो वो माध्यम की, वो मैसेज किसी न किसी संचार माध्यम द्वारा ही एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफर होता है। अतः वे भौतिक मार्ग जिसके द्वारा डाटा विद्युत चुम्बकीय तरंगों के रूप में संचरण करते हैं। मीन्स क्या है, अतः वे भौतिक मार्ग, भौतिक मार्ग मीन्स आपका केबल हो सकता है, तरंग भी हो सकता है, जिसके द्वारा डाटा विद्युत या चुम्बक, विद्युत चुम्बकीय तरंगों के रूप में संचरण करता है, मीन्स भेजा जाता है, उन्हें संचार माध्यम या संचरण माध्यम कहा जाता है। अब देखिए संचार माध्यम दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है निर्देशित संचार माध्यम या तार माध्यम, और दूसरा होता है निर्दे-, अनिर्देशित संचार माध्यम या बेतार संचार माध्यम, गाइडेड, गाइडेड कम्युनिकेशन मीडिया या वायर मीडिया, अनगाइडेड कम्युनिकेशन मीडिया या वायरलेस कम्युनिकेशन मीडिया। यहाँ पर पहले यहाँ डिफिनीशन समझ लीजिए। निर्देशित संचार माध्यम या तार माध्यम मीन्स क्या होता है, जब किसी मैसेज को किसी तार के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है तो उसे निर्देशित या तार संचार माध्यम कहते हैं। अनिर्देशित संचार या बेतार संचार माध्यम में क्या होता है, जब किसी मैसेज को एक स्थान से दूसरे स्थान पे बिना तार के द्वारा भेजा जाता है उसे हम लोग अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया कहते हैं। तो एक एक करके हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। पहला है निर्देशित या तार संचार माध्यम। निर्देशित संचार माध्यम में डाटा तारों के द्वारा होता है। पहले भी मैंने बताया है कि इस तार संचार माध्यम में जो भी डाटा ट्रांसफर होता है वो तार के द्वारा होता है। निर्देशित संचार माध्यम को बाह्य संचरण माध्यम भी कहा जाता है, क्योंकि आपको पता है जब कोई भी तार होता है, केबल होता है, वो बाहर से ही लगाया जाता है। निर्देशित संचार माध्यम को निम्नलिखित भागों में बांटा जा सकता है। पहला है खुले तार, ओपन वायर। देखिए खुले तार पारंपरिक रूप से यहाँ पर होगा, पारंपरिक रूप से उसी प्रकार उपयोग में लाए जाते हैं जिस प्रकार विद्युत तार खंभों पर लगे होते हैं। जैसे आपका पोल होता है, खंभे होते हैं, उस पे जो तार होते हैं, देखिए गांवों में पहले जो ओपन तार होता है जिसपे प्लास्टिक का कवर नहीं चढ़ा होता है, वो खंभों पर लगाए जाते हैं, ठीक वही वायर है। इस प्रकार के तारों में ध्वनि से बचाव की कोई सुरक्षा सुरक्षा व्यवस्था नहीं होती। मतलब क्या है कि उन तारों पर कोई भी प्लास्टिक का कोटेड नहीं चढ़ा होता है। <clears throat> खुले तार के रूप में किसी भी चालक तार का उपयोग किया जा सकता है। तारक चाल मीन्स प्लस माइनस। इस प्रकार के तारों में ध्वनि से बचाव का कोई रास्ता ना होने के कारण इनका उपयोग अधिक दूरी के डाटा संचरण में नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखिए वायर है, जैसे ये पोल है, पोल ए पोल है और इस पर वायर लगे हुए हैं। सेकंड है आपका विवर्तित युग्म तार, जिसे हम लोग ट्विस्टेड पेयर केबल भी कहते हैं। सेकंड है विवर्तित युग्म तार, जिसे ट्विस्टेड पेयर केबल भी कहते हैं। विवर्तित युग्म तार में दो चालक तारों का प्रयोग किया जाता है। इन तारों पर विद्युत रोधी प्लास्टिक का आवरण चढ़ा होता है। मीन्स क्या है, जैसे हम लोग घरों में जो तार यूज करते हैं वो उसमें दो चालक तार होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक निगेटिव होता है, और उनके ऊपर एक प्लास्टिक का कोटेड चढ़ा होता है, प्लास्टिक का कवर चढ़ा होता है, तथा यह दोनों तार आपस में लिपटे भी होते हैं। देखिए आपस में क्या होते हैं, ब्लैक और रेड कलर का होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक निगेटिव होता है। इन तारों में से एक तार धनात्मक डाटा सिग्नल तथा दूसरा तार ऋणात्मक डाटा सिग्नल को भेजने का कार्य करते हैं। मीन्स एक मैंने पहले ही बताया कि एक निगेटिव होगा तो एक पॉजिटिव होगा। इन दोनों तारों में अधिक से अधिक युग्म दिए जाते हैं ताकि इन दोनों तारों में कोई भी ध्वनि जो एक तार में उत्पन्न हो दूसरे तार द्वारा नष्ट किया जा सकता है। मीन्स क्या होता है, जो प्लास्टिक का कवर होता है उसका इतना युग्म मीन्स होता है पेयर, इतना ज़्यादा पेयर बनाया जाता है कि एक तार में अगर कोई भी वॉइस होती है दूसरे तार द्वारा वो नष्ट की जा सकती है, दूसरे तार पर उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। विवर्तित युग्म तार दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है अपरिरक्षित विवर्तित युग्म तार, जिसे हम लोग साइल्डेड, जिसे हम लोग अनसाइल्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल कहते हैं। इसमें ध्वनि के प्रभाव को कम करने के लिए इन युग्म तारों पर एक विशेष प्लास्टिक कोटेड कवच पहना दिया जाता है। मीन्स जो अपरिरक्षित विवर्तित युग्म तार होता है इसमें क्या होता है कि प्लास्टिक का कवर पहना दिया जाता है जिससे ध्वनि कम हो। और दूसरा होता है परिरक्षित विवर्तित युग्म तार। इसमें ध्वनि के प्रभाव को कम करने के लिए इन युग्म तारों पर इंसुलेटर की परत चढ़ा दी जाती है। मीन्स एक जालीदार परत चढ़ा दी जाती है। देखिए सबसे पहले क्या होता है, एक जालीदार पर्द होता है, वायर होता है, फिर जालीदार पर्द होगा, फिर उसके ऊपर प्लास्टिक का कोटर चढ़ा दिया जाता है जिससे इसकी वॉइस जो होती है, ध्वनि होती है, वो कम हो। और तीसरा नंबर है समाक्ष तार है। समाक्ष तार देखिए क्या है, यह तार भी देखने में विवर्तित युग्म तार के ही समान होती है, किंतु इसकी जो संरचना होती है, बनावट बनावट जो होती है, विवर्तित युग्म तार से थोड़ा भिन्न होती है। समाक्ष तार में भी विवर्तित युग्म तार के ही भांति दो चालक तार होते हैं, किंतु इसमें अंदर एक सीधा चालक तार होता है जिसके चारों ओर इंसुलेटर की मोटी परत चढ़ी होती है जो कि कुचालक का कार्य करती है। <coughs> जैसे देखिए आप लोग के घर में क्या होता है, टीवी होता है, तो जो एक्सियल केबल होता है, समाक्ष तार होता है, जो टीवी जिससे डिश आता है वो आपके समाक्ष तार वो एक्सियल केबल होता है, जिसमें देखिए एक जालीदार पर्द चढ़ी होती है। जैसे देखिए ये आंतरिक भाग होता है जो वायर को छीलते तब निकलता है, ये इंसुलेटर की पर्द होती है। फिर उसके बाद देखिए क्या होता है, एक जालीदार होता है, जालीदार जालीदार होता है और जिसे हम लोग बाह्य चालक कहते हैं, उसके ऊपर प्लास्टिक का कोटेड चढ़ा होता है। तो समाक्ष तार भी सेम that विवर्तित युग्म तार की ही तरह होता है, लेकिन इसमें दो चालक तार होते हैं तो इसमें एक सीधा चालक तार भी निकला होता है।
और चौथा नंबर है प्रकाशिक तंतु, जिसे हम लोग फाइबर ऑप्टिक्स केबल कहते हैं। तो प्रकाशिक तंतु डाटा संचरण का आधुनिक माध्यम है। इस समय जो सीसीटीवी कैमरे में हम लोग वायर यूज़ करते हैं, वो सब आपका फाइबर ऑप्टिक केबल होता है। प्रकाशिक तंतु में बहुत पतले तथा लचीले कांच के तंतु लगे होते हैं। मीन्स जब उस वायर को हम लोग छीलते हैं तो उससे जो वायर निकलता है वो बहुत लचीला होता है और पतला होता है, जो डाटा संचरण में सहायक होते हैं, जिससे डाटा को क्या करते हैं, सेंड किया जाता है। देखिए क्या होता है, सीसीटीवी कैमरा होता है, उसमें क्या होता है, मैसेज को सेंड किया जाता है किसी भी वीडियो को। इन कांच के तंतु को कार का कोर कहा जाता है। मीन्स क्या होता है, जब उस कांच को वायर को छीलेंगे तो जो वायर निकलेगा वो क्या होता है, आपका कोर उसे कहा जाता है। इन तंतुओं के बाहर कांच का एक कवच लगा होता है। इन तंतुओं के बाहर मीन्स कांच के ऊपर, मीन्स वायर के ऊपर जो आपका तंतु होगा उसके ऊपर <clears throat> एक कांच, एक के बाहर कांच का एक कवच लगा होता है जिसे क्लैडिंग कहा जाता है। और ये जो कोर होता है इसका जो व्यास होता है 62.5 माइक्रोन होता है तथा क्लैडिंग का जो व्यास होता है 125 माइक्रोन होता है, मीन्स बहुत पतला होता है। ये प्लास्टिक का आवरण होता है, इसके बाद क्लैडिंग होता है, एक कोर होता है। इससे क्या होते हैं, पतले पतले क्या निकले होते हैं, तंतु लगे निकले होते हैं। अब देखिए अनिर्देशित संचार माध्यम। इससे पहले हम लोग निर्देशित संचार माध्यम पढ़े थे। निर्देशित संचार माध्यम चार प्रकार के होते थे, खुले तार, विवर्तित युग्म तार, सामाक्ष तार और लास्ट आपका था प्रकाशिक तंतु। तो अब ये निर्देश अनिर्देशित संचार माध्यम या बेतार संचार माध्यम, जिसमें तार की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जिसमें मैसेज को तरंगों के द्वारा भेजा जाता है। बेतार संचार माध्यम द्वारा डाटा का संचरण विद्युत चुम्बकीय तरंगों के रूप में किया जाता है। इसमें किसी भी भौतिक माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि वेव्स होता है, जैसे हम लोग मोबाइल ही यूज करते हैं तो इसमें कोई भी भौतिक माध्यम नहीं होता, ये तो वेव्स होती हैं जिससे डाटा को, डाटा का संचरण होता है। इस विधि में सिग्नलों का प्रसारण सामान्य रूप से वायु के माध्यम से किया जाता है। मीन्स क्या होता है, देखिए आपके मोबाइल में कोई भी केबल, कोई भी कुछ नहीं लगा होता है, लेकिन जब डाटा संचरण होता है तो वेव्स के माध्यम से होता है। वेव्स क्या होता है, एयर में होती हैं। तो बेतार संचार माध्यम निम्न प्रकार के होते हैं। पहला है माइक्रो, माइक्रोवेव तरंगे। देखिए वे विद्युत चुम्बकीय तरंगे जिनकी आवृत्ति, जिनकी फ्रीक्वेंसी एक गीगा हर्ज से 300 गीगा हर्ज के बीच होती है, उसे माइक्रो तरंगे कहते हैं। एक चीज याद रखिएगा कि जिसकी जितना अधिक फ्रीक्वेंसी होगी उसकी कैपेसिटी उतना ही कम होती है। तो अगर एक गीगा हर्ज से 300 गीगा हर्ज के बीच में जिसकी आवृत्ति होगी उसे हम लोग क्या कहेंगे, माइक्रो तरंगे कहते हैं, माइक्रोवेव तरंगे कहते हैं। माइक्रोवेव तरंगे क्या होती है, केवल एक दिशा में फैलती हैं तथा वे एक बिंदु पर केंद्रित हो जाती हैं। याद रखिएगा, जो माइक्रोवेव तरंगे होती हैं इसमें क्या होता है, जब इसकी तरंगे फैलती हैं तो केवल एक ही दिशा में फैलती हैं, लेकिन आगे मैं पढ़ाऊंगा रेडियो वेव्स, रेडियो वेव्स की जो तरंगे होती है चारों दिशाओं में फैलती हैं, लेकिन जो माइक्रोवेव तरंगे होती है ये केवल एक ही दिशा में फैलती हैं और एक बिंदु पर जाकर केंद्रित हो जाती है। अतः माइक्रोवेव तरंगों द्वारा द्वारा होने वाले संचरण में माइक्रो तर, माइक्रोवेव तरंगे उत्पन्न करने तथा माइक्रोवेव तरंगों को ग्रहण करने वाले एंटीना का सीधे आमने सामने होना आवश्यक है। मीन्स क्या है, जब जो माइक्रोवेव तरंगे क्या होगी, जहां से जहां से तरंगे उत्पन्न होंगी और जहां से तरंगे जहां से उत्पन्न होगी और जहां रिसीव करेगा उसका जो एंटीना होता है वो जस्ट एक दूसरे के आमने सामने लगा होना चाहिए। चूंकि यह तरंगे केवल एक दिशा में फैलती है, आमने सामने इसलिए लगा रहेगा क्योंकि एक ही दिशा में तरंगे फैलती है, चारों दिशाओं में तरंगे नहीं फैलती हैं। अतः दो एंटीनाओं के मध्य इन तरंगों का सीधे भेजा तथा ग्रहण किए जाते हैं। तो माइक्रोवेव तरंगे क्या होती हैं, याद रखिएगा, माइक्रोवेव तरंगे जिसकी आवृत्ति एक गीगा हर्ज से 300 गीगा हर्ज के बीच होती है उसे माइक्रोवेव तरंगे कहते हैं। और माइक्रोवेव तरंगे क्या होती है, केवल एक दिशा में फैलती है और इसके जो एंटीना होता है हमेशा एक दूसरे के आमने सामने लगा होता है। अब नेक्स्ट टॉपिक में इससे आगे मैं पढ़ाऊंगा रेडियो वेव्स।